नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel competition boss पर। मैं हूं आपका दोस्त नितेश। दिल्ली में होमगार्ड की वैकेंसी पर मैंने वीडियो बनाया था और कहा था कि बड़ी जल्दी इसकी भर्ती आपको देखने को मिलेगी। तो भाई उसके आवेदन भरना शुरू हो गए हैं। आवेदन भरने के लिए मैंने लिंक दिया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप आवेदन के लिंक पर जाएं और सीधा आवेदन भी भर सकते हैं। अब इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इसमें आवेदन कौन-कौन भर सकता है। बाहर के राज्य के जो निवासी हैं, यूपी, बिहार, असम, कहीं के भी निवासी हैं आप, तो आपके लिए क्या व्यवस्था है, मेरी बहनों के लिए क्या व्यवस्था है और क्या इसका सिलेक्शन का प्रोसेस रहने वाला है, सारा डिटेल आपको इस वीडियो में आज मैं बता रहा हूं। लिंक दिया है जो ऑफिशियल, उसमें भी आप चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करें दिल्ली में होमगार्ड भर्ती की कुल खाली पदों की, तो जिस पर भर्ती हो रही है उनमें पदों की संख्या है दस हजार दो सौ अट्ठावन। अब इसमें से तैंतीस पॉइंट तैंतीस यानी कि थर्टी थ्री पॉइंट थर्टी थ्री जो पद है वो मेरी बहनों के लिए आरक्षित हैं, यानी कुल मिला के करीब तीन हजार चार सौ के आसपास पदों पर मेरी बहनें या महिलाएं आवेदन भर सकेंगी। एज लिमिट की बात करें तो 20 से 45 साल, 20 से 45 इयर्स रखी गई है और दिल्ली के मूल निवासियों के लिए जो रिजर्वेशन है उसके अनुसार भी उन्हें छूट मिलेगी। दूसरी इसकी योग्यता की बात कर लेते हैं तो सबसे पहली बात तो ये कि आपको ट्वेल्थ पास होना जरूरी है। यदि आप 12वीं पास नहीं है तो आप इसमें आवेदन की दौड़ में या दिल्ली होमगार्ड भर्ती की दौड़ में शामिल नहीं होंगे। एक इंपॉर्टेंट बात और बता देता हूं, ये जो भर्ती है पूरी तरह अस्थायी है, कॉन्ट्रैक्ट के आधार पर है, कुछ ही साल के हिसाब से ये भर्ती की जाएगी। क्लियर है? तो योग्यता की बात कर रहे हैं कि सबसे पहली बात तो आपका 12वीं पास होना जरूरी है, परसेंटेज का कोई इशू नहीं है। दूसरी बात, आप दिल्ली के मूल निवासी होना जरूरी है, यानी कि बाहर के राज्यों के लिए यहाँ ये वैकेंसी एक तरीके से बंद है, तो केवल दिल्ली के मूल निवासियों के लिए है। अब दिल्ली का मूल निवास आप कैसे प्रूफ करेंगे, क्या डॉक्यूमेंट मांगा है वो आपको बता देता हूं। अगर मान लीजिए आपके पास पासपोर्ट है तो आपको वैलिड है, अगर वोटर आईडी है दिल्ली का तो आप वैलिड हैं, राशन कार्ड है दिल्ली का वर्तमान में जो जारी है राशन कार्ड, पुराना नहीं वर्तमान में जो चल रहा है वो राशन कार्ड है आपके पास, तो आपको मूल निवासी माना जाएगा। और दिल्ली ट्रांसपोर्ट कारपोरेशन की तरफ से जो आपका ड्राइविंग लाइसेंस जारी है वो आपके पास प्रमाण पत्र है तो वो भी माना जाएगा। अब यानी कि दिल्ली का मूल निवास प्रमाण पत्र आपके पास नहीं है, इनमें से कोई डॉक्यूमेंट है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो इसका फायदा क्या होगा कि बहुत सारे भाई बहन यूपी के, बिहार के, मध्य प्रदेश के, राजस्थान के, हरियाणा के दिल्ली में रह रहे हैं, उनके पास वहां का राशन कार्ड है और वहां से वो राशन भी ले रहे हैं, या वो राशन कार्ड वर्तमान में चालू है, बंद नहीं हुआ है, तो वो भी आवेदन के पात्र हैं। इस तरीके से अदर स्टेट को भी बेनिफिट वहां मिल सकता है। आवेदन आपको जरूर करना चाहिए।
अब बात करेंगे सिविल डिफेंस कर्मियों की। तो सिविल डिफेंस कर्मियों को जब हटाया गया था तो कहा गया था कि आपको इस तरह की जो वैकेंसी आएंगी या आगे जो भी वैकेंसी आएंगी उनमें समायोजित किया जाएगा कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से। लेकिन यहाँ दूध में मक्खी की तरह उनको सिविल डिफेंस कर्मियों को निकाल के दिल्ली सरकार ने बाहर कर दिया, कोई भी छूट नहीं दी गई है, यानी कि बिना छूट के वो आवेदन करना चाहें एज लिमिट और योग्यता के आधार पर तो जरूर कर सकेंगे। उनको बेनिफिट सिविल डिफेंस कर्मी होने का कोई भी नहीं दिया गया है फिलहाल, तो हो सकता है आगे ये बेनिफिट मिल जाए, वो उनकी मांग, उनके आंदोलन और उनके दमखम पर ही बेस होगा। अब बात करें इसमें सिलेक्शन कैसे होगा, तो सिलेक्शन में दो चीजें आपको देखनी पड़ेंगी। पहले आपका रिटन टेस्ट होगा, दूसरा आपका फिजिकल होगा, दोनों को मिला के आपकी मेरिट बनेगी। अब रिटन टेस्ट के लिए आप तैयारी करें अच्छी किताबों से, उनका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वैसे दिया हुआ है। फिर भी आप सुबह सुबह पर डे सात बजे कंपटीशन बॉस यूट्यूब चैनल को एक सेकंड के लिए देख लिया करें। वहां पर पर डे एक क्विज प्रकाशित होती है, उस क्विज से आपके तो नए नए जीके के क्वेश्चंस मिल जाएंगे, हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आने वाले क्वेश्चंस हैं। और दूसरा आपको आपकी तैयारी का भी अंदाजा हो जाएगा कितनी आपकी तैयारी है, उसके आधार पे आप अपनी तैयारी को और भी धार दे सकेंगे। तो इसलिए सुबह सुबह सात बजे कंपटीशन बॉस यूट्यूब चैनल को देखना बिल्कुल भी ना भूलें। ये इसकी क्विज प्रकाशित होती है, उस क्विज को जरूर एक बार आपको चेक करना है, केवल एक सेकंड आधे सेकंड का ही काम है, जरूर कर लेना। अब बात कर रहे हैं इसका एग्जाम कैसे क्या होगा। तो एग्जाम जो है वो आपका नब्बे मिनट का होगा, इसमें अस्सी क्वेश्चन आएंगे और अस्सी नंबर के ही होंगे। जो क्वेश्चंस होंगे उनका जो स्टेटस है वो दसवीं के लेवल का ही होगा। योग्यता तो बारहवीं पास है, लेकिन स्तर पेपर का दसवीं के लेवल का होगा। अब इसमें क्या आएगा भाई, आपकी मैथ आएगी दसवीं के लेवल की, इसके अलावा आपका जीके आएगा, फिर आपका रीजनिंग आएगा, संख्यात्मक अभियोग्यता और रीजनिंग भी आएगा। फिर आपका इसमें दिल्ली का इतिहास, कला, संस्कृति और दिल्ली के महत्वपूर्ण स्थानों के बारे में भी आपसे पूछेंगे। फिर इसके अलावा भारत का संविधान, भारत का इतिहास, कला, संस्कृति और भूगोल, और इसके अलावा करंट अफेयर्स। तो करंट अफेयर्स और जीके के लिए बाजार में बीस बीस तीस तीस रुपए की किताबें आती हैं। किसी वेबसाइट या किसी यूट्यूब चैनल की तरफ ना भागें, वो केवल आपके सहायक सिद्ध हो सकते हैं। आप मान लीजिए कहीं फ्री हैं और आपके पास कोई किताब नहीं है या आपके पास पर्याप्त जगह नहीं है बैठने की, तो आप उसको वीडियो को चला लीजिए या वेबसाइट को देख लीजिए, वहां तो आपके काम का है, ठीक है। बाकी वैसे आप बुक से पढ़ना, अच्छी बुक से, जिनके लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। अब बात करें आपका फिजिकल। फिजिकल में क्या होगा, देखो फिजिकल में आपकी दौड़ होगी, बाकी नपाई भी होगी सीने वगैरह की, लेकिन दौड़ मेन है इसमें। और दौड़ चाहे महिला हो चाहे पुरुष हो, सभी के लिए सोलह सौ मीटर ही निर्धारित है। इसमें टाइमिंग अलग अलग है एज के हिसाब से और महिलाओं के हिसाब से। तो सबसे पहले पुरुषों के फिजिकल की बात कर लें तो दौड़ तो सोलह सौ मीटर की मैंने आपको बता दी। अब इसमें मान लीजिए आप तीस साल तक हैं, तीस वर्ष तक हैं, तो फिर आपको छह मिनट में दौड़ पूरी करनी पड़ेगी। अगर मान लीजिए आप तीस से चालीस साल के बीच हैं तो भाई आपको एक मिनट और बढ़ाया गया है, कुल आपको सात मिनट में दौड़ पूरी करनी पड़ेगी। अगर आप चालीस से पैंतालीस हैं, यानी बुजुर्ग अवस्था की ओर अग्रसर हैं, तो फिर आपको सोलह सौ मीटर की दौड़ आठ मिनट में पूरी करनी पड़ेगी। अगर आप पैंतालीस साल या इससे अधिक हैं भूतपूर्व सैनिक हैं या सी ए पी एफ के कार्मिक है, कार्मिक हैं सी ए पी एफ के, तो फिर आपको ये 1600 मीटर की दौड़ के लिए 10 मिनट का टाइम दिया जाएगा। तो 6 से 10 मिनट के बीच आपकी 1600 मीटर की दौड़ है। प्रैक्टिस आप करें छह मिनट, छह मिनट में पूरी करने की, तो 1.5 किलोमीटर हो गया करीब, 1600 मीटर यानी कि 1.5 किलोमीटर करीब हो गया दौड़। तो आपको थोड़ा ध्यान रखना है दौड़ में, क्योंकि आजकल कोरोना के बाद जब इंजेक्शन लगे हैं टीके, तो उसके बाद हार्ट अटैक की प्रॉब्लम आ रही है। तो मेडिकल की सलाह जरूर ले लें, अपना जो कोलेस्ट्रॉल लेवल है वो जरूर चेक करा लें दौड़ वौड़ शुरू करने से पहले। तेज सर्दी में नहीं दौड़ें, ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है, क्योंकि आप जिस परिवार के लिए कमाने जा रहे हैं उसके लिए सबसे पहला आपका जिंदा रहना है। तो अपनी फिजिकल एफिशिएंसी को देख करके फिजिकल एक्टिविटी को आप आगे अंजाम देना। अब महिलाओं की बात करें तो दौड़ उनके लिए भी 1600 मीटर की है, लेकिन 30 साल की अगर आप हैं तो 8 मिनट दिए जाएंगे आपको। पुरुषों को 6 मिनट दिए गए, महिलाओं को 8 मिनट दिए जाएंगे। 30 से 40 साल के आप हैं तो आपको 9 मिनट दिए जाएंगे, पुरुषों को 7 मिनट दिए गए। और 40 से 45 की हैं तो आपको 10 मिनट दिए जाएंगे, पुरुषों को 8 मिनट दिए गए। तो 2 मिनट महिलाओं को, मेरी बहनों को ज्यादा मिल रहे हैं, तो उस हिसाब से। लेकिन आपके लिए भी वही गाइडलाइन है भाई, थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है अपनी फिजिक का। अगर आप पूरी तरीके से स्वस्थ हैं तो दौड़ शुरू करें, उसकी प्रैक्टिस करें, नहीं तो एक बार डॉक्टर से चेकअप जरूर कराएं। जांच आपको कोलेस्ट्रॉल की जरूर करा लेनी है, कहीं ऐसा नहीं हो कि आप दौड़ शुरू करें और आपके साथ परेशानी हो जाए। और फिलहाल दिल्ली में पड़ रहा है बहुत भयंकर कोहरा, तेज ठंड है, तो तेज ठंड में दौड़ की एक्टिविटी थोड़ा सा सूरज निकलने के बाद या उस टाइम करें जब आपका जो बॉडी है पूरी तरीके से गर्म हो। सुबह सुबह ये नहीं कि आप पार्क में पहुंच जाएं, तेज ठंड है, वहां आपको बड़ी समस्या हो जाए, तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अब आपको सबसे पहला काम करना है आवेदन भरना। बाहरी राज्यों के लिए क्या व्यवस्था है, महिलाओं के लिए क्या व्यवस्था है, एग्जाम में आपका क्या क्या आएगा, सिलेक्शन में आपके एग्जाम, रिटन एग्जाम प्लस आपके फिजिकल एक्टिविटी दोनों काउंट होंगी, कैसे मेरिट बनेगी, सारी डिटेल मैंने आपको बता दी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कर लेना, कोई क्वायरी है तो कमेंट बॉक्स में कर लेना, बताने की पूरी कोशिश करूंगा। आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही, ऐसे किसी यूजफुल वीडियो में फिर मिलूंगा, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।